दोस्तों, अगर आपने अपने iPhone me WhatsApp की नोटिफिकेशंस जो हैं वो बंद कर दी थी, अब आप उनको चालू करना चाहते हैं, ऑन करना चाहते हैं, तो वो कैसे करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप जाइए अपने iPhone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा नोटिफिकेशंस का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद करिए नीचे की ओर स्क्रॉल, तो आपको ऐप्स की लिस्ट दिखाएगा। ओके, आप यहां पर व्हाट्सएप ढूंढ लीजिए कहां पर है, ये रहा व्हाट्सएप, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करते ही अलाउ नोटिफिकेशंस ऊपर दिखाएगा, ये बंद होगा, आप क्लिक करके ऑन कर दीजिए। जैसे ये ऑन कर देंगे तो आपको व्हाट्सएप की नोटिफिकेशंस आने लगेंगी। अब यहाँ पर अगर कुछ अनसेलेक्टेड है तो उस टाइप की अगर नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अगर पर्टिकुलर टाइप की नहीं चाहिए तो आप उसको ऐसे ही छोड़ देंगे। ओके, अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।